हेलो बच्चों, आज की कक्षा में आपका बहुत स्वागत है। आज हम लोग शब्द के वर्गीकरण का आगे का भाग पढ़ेंगे। अब तक हम लोगों ने जाना कि शब्द के वर्गीकरण के चार आधारों में पहला आधार स्रोत के आधार में उस, उसके बारे में हमने जाना। फिर दूसरा रचना या बनावट के आधार पर कितने भेद होते हैं उसके बारे में जाना। फिर हमने जाना कि प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं। अब हम आज पढ़ेंगे, आज हम पुनरावृत्ति करेंगे अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद का। अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं इसके बारे में जानेंगे, इसकी पुनरावृत्ति करेंगे। तो अर्थ के आधार पर आप देख रहे हैं कि चार भेद होते हैं मुख्य रूप से, एकार्थी, अनेकार्थी, पर्यायवाची, विलोम। और इसके अलावा एक अन्य भेद भी होता है, उसको बाद में पढ़ेंगे। सबसे पहले आइए जानते हैं एकार्थी क्या है। एकार्थी शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जिसका सामान्यतः एक ही अर्थ होता है, एकार्थी कहलाता है। ऐसे शब्द जिनका सामान्यतः एक ही अर्थ होता है उसे एकार्थी कहते हैं। जैसे प्रत्येक भाषा में, प्रत्येक भाषा के अधिकांश शब्द एकार्थी होते हैं, जैसे कि घर, पुस्तक, दूध, कमरा, लड़ाई, देश, बुढ़ापा आदि एकार्थक शब्द हैं। इनके एक ही अर्थ निकलते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञाएं भी जितनी होती हैं उनका भी, उनके भी एक ही अर्थ लगभग निकलते हैं। अब दूसरा इसका भेद है अनेकार्थी। अनेकार्थी शब्द क्या है? अनेकार्थी शब्द का अभिप्राय है अनेक और अर्थी। अनेक और अर्थी दो शब्दों से मिलकर ये बना हुआ है। अनेकार्थी शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, अनेक और अर्थी। जिस, जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं उसे अनेकार्थी कहते हैं। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं उसे अनेकार्थी कहते हैं। एक से अधिक अर्थ रखने वाले शब्द अनेकार्थी के नाम से जाने जाते हैं। जैसे आप देखिए, हार शब्द है। हार शब्द का अर्थ एक है माला और दूसरा अर्थ है हार जाना। इसी तरह से बाल, बाल शब्द का एक अर्थ है बाल, सिर के बाल को बाल कहेंगे, और दूसरा बालक को भी बाल कहते हैं। अब भाग, भाग शब्द जैसे है तो भाग का भी दो अर्थ है, जैसे कि भाग जाना और दो, भागना क्रिया एक के रूप में, क्रिया के रूप में, और दूसरा जो है हिस्सा, हिस्से के रूप में। और इसी तरह से आप देखिए जल, जल एक क्रिया है जल जाने के अर्थ में, और एक का अर्थ है पानी। अनेकार्थी के कुछ और उदाहरण हैं जो आपको कुछ उदाहरण पढ़ के सुना देती हूँ। जैसे कि अंक शब्द है। अंक शब्द का अर्थ है, अंक शब्द का अर्थ है गिनती या संख्या। और नाटक में जब एक अध्याय होता है उसे अंक बोलते हैं। एक अर्थ इसका है गोद, एक और अर्थ इसका क्या है गोद। अंग, अंग शब्द है एक, अंग शब्द का अर्थ है एक शरीर, शरीर का कोई हिस्सा और अंश या शाखा। इसी तरह अंबर, अंबर शब्द के दो अर्थ हैं। अंबर शब्द के दो अर्थ हैं, एक है अंबर कपड़े के लिए और एक अंबर है आकाश के लिए। अक्षर, अक्षर का एक अर्थ है वर्ण, दूसरा अर्थ है शिव, फिर गगन, ब्रह्मा और आत्मा। अपेक्षा शब्द के भी कई अर्थ हैं, जैसे आशा, इच्छा, तुलना में, तुलना में और आवश्यकता। इसी तरह से कुल, कुल शब्द आप जानते होंगे। कुल शब्द का अर्थ है संघ या केवल या सब, ठीक है, और या वंश, वंश को भी कुल कहते हैं। इसी तरह से पत्र, चिट्ठी को पत्र कहते हैं और पेड़ के पत्ते को भी पत्र कहते हैं। फिर बालक, बल, बल शब्द है, बल शब्द का अर्थ हो जाएगा शक्ति और सेना, शक्ति और सेना। योग, योग, योग शब्द का दो अर्थ है, कई अर्थ है। जैसे कि योग का अर्थ होगा एक मेल, कई संख्याओं को लेकर के जब हम जोड़ते हैं उसको योग कहते हैं। और योग माने लगाव होगा, फिर मन की साधना, ध्यान आदि जो है योग के अर्थ में योग का अर्थ जाना जा सकता है। इसी तरह से वार, वार एक दिन के लिए हम कहते हैं, जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार, ये सब। और दूसरा वार माने प्रहार करना, ठीक है, प्रहार करना। इसी तरह वर, वर का भी एक दूल्हे को वर कहते हैं। दूसरा जो है श्रेष्ठता के अर्थ में वर का प्रयोग होता है। और एक जो है वरदान के अर्थ में, वरदान के अर्थ में भी इसका प्रयोग होता है, वर शब्द का प्रयोग होता है। अब हम आगे का जो ये पर्यायवाची है इसके बारे में जानेंगे कि पर्यायवाची किसे कहते हैं। पर्यायवाची क्या है? प्रत्येक भाषा में कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनके मिलते जुलते और भी अन्य शब्द होते हैं तथा किसी सीमा तक समान भी होते हैं। ऐसे शब्दों को हम पर्यायवाची कहते हैं। ऐसे शब्द जिनके मिलते जुलते दूसरे शब्द होते हैं और उनका अर्थ एक ही होता है, ऐसे शब्दों को हम पर्यायवाची शब्द कहते हैं। पर्यायवाची शब्दों के प्रयोग के संबंध में अत्यंत सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि कुछ पर्यायवाची शब्द एक दूसरे से मिलते जुलते अर्थ भी प्रकट करते हैं या बिल्कुल समान नहीं होते। अब हम इनको भी दो भागों में बांटा गया है, इसके बारे में जानते हैं, पूर्ण पर्यायवाची और एक अपूर्ण पर्यायवाची। पूर्ण पर्यायवाची क्या है? पूर्ण पर्यायवाची शब्द वे शब्द हैं जो प्रत्येक स्थिति में किसी भी वाक्य में एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग किए जा सकते हैं। और जैसे कि आग, अग्नि, आदमी का मनुष्य, अतिथि का मेहमान, परमेश्वर का परमात्मा, चंद्र का चंद्रमा। अपूर्ण पर्यायवाची क्या है? दूसरा भेद जो इसका है वो अपूर्ण पर्यायवाची। अपूर्ण पर्यायवाची ऐसे शब्द हैं जो एक दूसरे से मिलते जुलते अर्थ प्रकट करते हैं, परंतु जिनके अर्थ में सूक्ष्म अर्थ भेद होता है। जैसे हवा और पवन। हवा का पवन देखने में ये दोनों तो एक दूसरे जैसे ही लगते हैं, पूर्ण पर्यायवाची लगते हैं, परंतु सामान्य गति से चलने वाली वायु को हवा कहते हैं। सामान्य गति से चलने वाली हवा को वायु कहते हैं तथा तेज चलती हुई हवा को पवन कहते हैं। इसी प्रकार आकाश और अंतरिक्ष। आकाश एक दूसरे के पर्याय प्रतीत होते हैं, पर अंतरिक्ष यान को आकाश यान कहना अटपटा लगता है, अटपटा लगेगा। अंतरिक्ष यान को हम अगर आकाश यान कहें तो ये थोड़ा अटपटा लगेगा। अतः पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग हमें अत्यंत सोच समझकर करना चाहिए। अभी आपको कुछ ऐसे प्रसिद्ध शब्द, पर्यायवाची शब्द के बारे में बता दे रही हूँ। जैसे कि आपने सुना होगा अंधकार शब्द है। अंधकार का अंधेरा, तम, तिमिर, तमस, अंधियारा। अमृत का आपने सुना होगा सोम, सुधा, पीयूष, अमिष। अतिथि, अतिथि का मेहमान, पाहुन, अभ्यागत और गृहागत। आकाश, आकाश का नभ, व्योम, गगन, आसमान, शून्य आदि। आम आम का अर्थ रसाल, आम्र, अमृत फल आदि। असुर असुर का होगा राक्षस, दैत्य, निशाचर, दानव आदि। इच्छा इच्छा का अर्थ है चाह, कामना, अभिलाषा और आकांक्षा। कमल का अर्थ है जलज, वारिज, सरसिज और पंकज। ठीक है, अब हम इसके बाद पढ़ेंगे विलोम शब्दों के बारे में कि विलोम शब्द क्या है। विलोम शब्द वे शब्द हैं जो एक दूसरे के विपरीत अर्थ प्रकट करते हैं। जो शब्द एक दूसरे के विपरीत अर्थ प्रकट करते हैं उन्हें विपरीतार्थक या विलोम शब्द कहा जाता है। जैसे कि आप देखिए, अंधकार का प्रकाश, कुपुत्र का सुपुत्र, लाभ का हानि, प्रातःकाल का सायंकाल, जीवित का मृत, अंधेरे का उजाला। इस प्रकार आप अभी और कुछ शब्द है विलोम जिनके बारे में बता रही हूँ। जैसे कि आप है अल्प अल्पायु शब्द है, अल्पायु का दीर्घायु हो जाएगा, अपेक्षा का उपेक्षा हो जाएगा और आकर्षण का विकर्षण हो जाएगा, आदान का प्रदान, आयात का निर्यात, आय का व्यय, आहार का निराहार, उचित का अनुचित और उन्नति का अवनति। अब आपको इन विलोम के बारे में बताने के बाद अब आपको कुछ अन्य शब्दों के जो अन्य भेद हैं उनके बारे में बता रही हूँ। जैसे अन्य भेद कहा गया है, ये मतलब कि चार भेद आपने देखा अर्थ के आधार पर, एकार्थी, अनेकार्थी, पर्यायवाची, विलोम और अन्य शब्द। तो चारों भेदों के बारे में आपने जाना। अब आपको थोड़ा ये अन्य शब्द के बारे में बता रही हूँ। जैसे कि समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द, समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द ये सुनने में, उच्चारण करने के समय सुनने में एक जैसे लगते हैं, परंतु इनका अर्थ भिन्न होता है। जैसे आपने अंश और अंश सुना होगा। अंश और अंश मतलब कि एक अंश का अर्थ होगा, एक अंश का अर्थ है हिस्सा, और दूसरा जो दूसरे स वाला है दंत स वाला है उसका अर्थ होगा कंधा। उसी तरह से यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आप देखें अनिल और अनल। अनिल मने हवा और अनल मने अग्नि। अंतर अंदर, अंतर का अर्थ होगा फर्क या हृदय और अंदर का अर्थ होगा भीतर। इसी तरह कुल और कूल, कुल मने वंश और कूल मने तट या किनारा। अवधि अवधि, एक अवधि, अवधि का अर्थ होगा समय। अवधि, अवधि जिसमें छोटी की मात्रा होगा होगी उसका अर्थ है समय, और बड़ी की मात्रा जिसमें होगी उसका अर्थ है एक भाषा। इसी तरह से आप देखिए इंदिरा और इंद्रा। इंदिरा, इंदिरा शब्द लक्ष्मी को बोलते हैं और इंद्रा शब्द जो है इंद्र की पत्नी होती है। इंदिरा शब्द इंद्र की पत्नी है और इंदिरा शब्द लक्ष्मी को कहते हैं। फिर गिरि और गिरी, गिरि, गिरि माने पहाड़ और गिरी का अर्थ है गिर जाना। एक मात्रे मात्रा का अंतर है मात्र। फिर जरा और ज़रा, जरा और ज़रा, जरा का अर्थ होगा बुढ़ापा और ज़रा का अर्थ होगा थोड़ा। अभिराम अविराम, अभिराम और अविराम। अभिराम का अर्थ होगा सुंदर, अविराम माने बिना रुके, अविराम का अर्थ होगा बिना रुके। इसी तरह उपयुक्त और उपर्युक्त, उपयुक्त माने उचित, उपर्युक्त माने ऊपर कहा गया। ऐसे ही बहुत सारे शब्द हैं जैसे निर्जर और निर्झर, निर्जन निर्जर, निर्जर माने देवता और निर्झर माने झरना। तो बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनको जो है हम यदि बिना यदि उनके उच्चारण में थोड़ा भी अंतर आया तो पूरा अर्थ उनका बदल जाएगा। अब हम थोड़ी सी थोड़े उदाहरण के द्वारा उनकी पुनरावृत्ति करेंगे। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। इसकी पुनरावृत्ति करते हैं शुरू से। भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? वर्ण है। वर्णों के मेल से क्या बनता है? वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं। और अगर कहा जाए कि हम किसी अपनी बात को दूसरों तक नहीं पहुंचा सकते हैं किसके बिना, यानी कि भाषा के बिना। भावों को हम किस प्रकार लोगों तक पहुंचाएंगे अगर हम भाषा के बिना देखे तो अपने भावों को दूसरों तक नहीं पहुंचा सकते। और भाषा जो है वह किसका मेल है? भाषा जो है शब्दों के मेल से बन वाक्य और वाक्य से भाषा। स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं? स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं? स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के कुल चार भेद होते हैं। कौन कौन से? पहला तत्सम, दूसरा तद्भव, तीसरा देशज और चौथा विदेशज। अब ये प्रश्न है कि चारों के दो दो उदाहरण बताइए। तो तत्सम का आप बता ले लीजिए, पुत्र ले लीजिए या जल ले लीजिए, जल जल और पुत्र हो जाएगा। तद्भव का घर आप कह सकते हैं, गृह का घर बन गया, आम्र आम्र का आम बन गया, ठीक है, आम आम शब्द, घर शब्द आप जो है जैसे दूध, ये सारा उदाहरण, सारे उदाहरण आप तद्भव में ले सकते हैं। देशज देशज के दो उदाहरण यदि हमको हम लें तो जैसे खटिया है, पगड़ी है, ये देशज के उदाहरण हो सकते हैं। इसी तरह से विदेशज के अलमारी, कॉलेज और बॉल आदि विदेशज के उदाहरण हैं। अब <clears throat> निम्नलिखित शब्दों के तद्भव शब्द बताइए, ये प्रश्न है। तो ये देखिए उष उष्ट्र है, उष्ट्र, इसका तद्भव होगा ऊँट। क्या होगा? ऊँट। उष्ट्र का क्या होगा? ऊँट। और ऐसे ही कर्ण का, कर्ण का तद्भव क्या होगा? कान। कर्ण का कान। कुंभकार, कुंभकार, इसका तद्भव होगा कुम्हार। कुंभकार का तद्भव क्या होगा? कुम्हार। शुष्क, शुष्क का तद्भव होगा सूखा। शुष्क का, शुष्क का तद्भव क्या होगा? सूखा। मयूर, मयूर का तद्भव होगा मोर। मयूर का तद्भव होगा मोर। कोकिल, कोकिल का कोयल। नव, नव, नव का होगा नया। और काक, काक का अर्थ होगा, काक का तद्भव होगा कौवा। इसी तरह सर्प का होगा सांप। कपाट, कपाट का होगा कि दरवाज़ा।
और पल, और इसके बाद श्वास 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 का होगा सांस और लक्ष्य का होगा लाख, ठीक है। इस प्रकार से अब जो है निम्नलिखित शब्दों के तत्सम और तद्भव शब्द दिए गए हैं, उन्हें तत्सम और तद्भव को मिलान करना होगा या छांटना होगा तो वो आप इसी के माध्यम से कर सकते हैं। अगला है जो है हमको कुछ आगत शब्द यानी कि विदेशी शब्दों के उदाहरण दीजिए। जैसे अदालत शब्द है, आदमी, कॉलेज, बॉल और प्लेटफॉर्म, रेडियो, ये सारे शब्द क्या हैं, आगत शब्द या विदेशी शब्द। अब आपको जैसे कई शब्द ऐसे होते हैं जिनको जो है हम हिंदी में विदेशी शब्दों के ही उसी रूप में ही हम प्रयोग करते हैं। जैसे कि टेलीफोन है, principal, court, nurse, library, telegram, engineer, television, cinema, diary और स्कूल, खेल, जेल, सॉरी जेल और ड्राइवर, मैनेजर, क्लर्क, ये सारे सब विदेशी शब्द हैं, परंतु इनको उसी रूप में हम हिंदी में प्रयोग करते हैं। अब जो है हम चर्चा करेंगे रचना के आधार पर शब्दों का भेद कौन-कौन सा है, शब्दों के भेद कौन-कौन से रचना के आधार पर। पहले प्रश्न है, पहला प्रश्न है कि बनावट या रचना के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं। तो जैसा कि आपने पढ़ा है कि रचना या बनावट के आधार पर शब्दों के मुख्य तीन भेद हैं। पहला रूढ़, दूसरा यौगिक, तीसरा योग रूढ़। ठीक है, पहला रूढ़, दूसरा यौगिक और तीसरा योग रूढ़, ये तीन जो है भेद है। अब आप यू रूढ़ शब्द शब्द क्या है और रूढ़ शब्द के दो उदाहरण। रूढ़ शब्द वे शब्द हैं जिनका अर्थ निश्चित होता है। रूढ़ शब्द वे शब्द हैं जिनका अर्थ निश्चित होता है। ऐसे शब्दों को हम रूढ़ शब्द कहते हैं। ठीक है, अब रूढ़ शब्द के दो उदाहरण, जैसे घर है। ठीक है, घर, घर ऐसे रूढ़ शब्द को हम अलग नहीं कर सकते। रूढ़ शब्द को अगर अलग-अलग करेंगे तो उसका कोई अर्थ नहीं निकलेगा। तो जैसे घर है, कमल है, ये सब रूढ़ शब्द है।
दूसरा है यौगिक शब्द। यौगिक शब्द यौगिक शब्द जो है दो शब्दों को मिलके बनता है। दो शब्दों को के मिल, मिलने से यौगिक शब्द बनते हैं। जैसे कि आप देखिए विद्यार्थी शब्द है, विद्या और अर्थी। इसी तरह से विद्यालय, विद्या और आलय, वार्षिकोत्सव, वार्षिक और उत्सव। ठीक है, अब अगला है योग रूढ़। योग रूढ़ शब्द कौन से शब्द हैं? ये यौगिक शब्द के ही तरह होते हैं। यौगिक शब्द अपने खंडों से उत्पन्न होकर अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ ग्रहण कर लेते हैं, तब उसे यौगिक यो, योग रूढ़ शब्द कहते हैं। योग रूढ़ यौगिक शब्द अपने जो है खंड है उनको छोड़, उन अर्थ को छोड़कर जब कोई विशेष अर्थ ले लेते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे गजानन, गजानन गज के समान मुख वाला इसका शाब्दिक अर्थ है, गज और आनन, इसका दो शब्दों का मेल है, गज और आनन। लेकिन जब इसका हम देखते हैं योग रूढ़ क्यों हो गया है, दूसरा अर्थ ले गया, दूसरे अर्थ में प्रसिद्ध हो गया, इसका अर्थ है गणेश। ठीक है, गणेश। चक्रपाणि, चक्रपाणि, अब ये भी योग रूढ़ हो गया है विष्णु के नाम से। इसी तरह से गिरिधर, गिरिधर, गिरिधर भी कृष्ण के नाम से योग रूढ़ हो गया है। अब आप जानेंगे, अब थोड़ी चर्चा करेंगे इसके प्रयोग के आधार पर शब्द के भेदों के बारे में। प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं? प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं? प्रयोग के आधार पर आपने जाना है पिछली कक्षा में कि प्रयोग के आधार पर शब्दों के दो भेद हैं, एक है विकारी और दूसरा है अविकारी। विकारी शब्द क्या होते हैं? विकारी शब्द वे शब्द हैं जिनमें लिंग, वचन और कारक के प्रयोग से कोई परिवर्तन, लिंग, वचन और कारक के प्रयोग से परिवर्तन आ जाता है, विकार आ जाता है। जिन शब्दों में लिंग, वचन और कारक का प्रयोग करने पर विकार उत्पन्न हो जाता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। विकार का अर्थ है परिवर्तन। जैसे आप उदाहरण लीजिए एक बालक का, ठीक है, बालक बालिका, अगर स्त्रीलिंग हो जाएगा तो बालिका, और अगर बालकों, अगर बहुवचन करेंगे तो बालकों कर देंगे। इसी तरह से वचन और लिंग में संज्ञा शब्द था, दोनों में आपने देखा कि परिवर्तन आ गया। अब आप लीजिए ये सर्वनाम शब्द। सर्वनाम में भी इसी तरह से जैसे मान लीजिए तुम्हारा शब्द हमने कहा और तुम्हारा शब्द को जब स्त्रीलिंग में बोलेंगे तो हो जाएगा तुम्हारी, और जब उसका बहुवचन करेंगे तो तुम्हारे, ठीक है। तो इस तरह से लिंग, वचन और कारक दोनों इनके प्रयोग से जिसमें परिवर्तन आ जाए वे क्या होते हैं, विकारी शब्द। इसी तरह से आप देखिए वो विशेषण शब्द। विशेषण में जैसे कि है अच्छा, अच्छा शब्द पुल्लिंग हो जाएगा, हाँ, अच्छी शब्द जो है स्त्रीलिंग हो जाएगा, और अगर करेंगे अच्छे तो क्या हो जाएगा, बहुवचन, ठीक है। तो इस तरह से लिंग, वचन और कारक में परिवर्तन जिनमें आ जाता है वे विकारी शब्द होते हैं। अब इसमें चौथा प्रकार क्या है, चौथा प्रकार है क्रिया, ठीक है। क्रिया शब्द जो है जैसे जाता है, जाती है और जाते हैं, जाता है, जाती है और जाते हैं। स्त्री, स्त्री पुल्लिंग में जाता है, स्त्रीलिंग में जाती है, और वचन बदलेंगे, बहुवचन करेंगे तो क्या होगा, जाते हैं। तो इस तरह से इनमें भी परिवर्तन आपने देखा। और अगर आपका दूसरा इसका भेद है अविकारी। अविकारी शब्द में लिंग, वचन और कारक के में कोई परिवर्तन नहीं होता। अब आप देखिए, जैसे हाँ, हम एक उदाहरण आपको बता रहे हैं, राम तेज दौड़ता है, ठीक है, राम तेज दौड़ता है। अगर इसी को आप स्त्रीलिंग के लिए प्रयोग करें तेज शब्द का, सीता तेज दौड़ती है, सीता तेज दौड़ती है, तो तेज शब्द में का कोई परिवर्तन, कोई तेज शब्द के रूप में कोई परिवर्तन नहीं आया। तो इस तरह से जहाँ पे लिंग, वचन और कारक में कोई परिवर्तन नहीं आता उसे अविकारी शब्द कहते हैं। इसके अंतर्गत आपके चार शब्द होते हैं, क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और विस्मयादि बोधक, ठीक है। अब विस्मया, आपने क्रिया विशेषण के बारे में जाना, फिर अब अगला है आपका संबंध बोधक। संबंध बोधक में भी इसी तरह कोई परिवर्तन नहीं होगा। संबंध बोधक जैसे आप जोड़ने का काम करेंगे दो पद या दो वाक्य को, जैसे राम और श्याम पुल्लिंग है और सीता और गीता भी स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग है, इसमें भी दोनों में और शब्द का प्रयोग हम कर रहे हैं, लेकिन उसमें कोई भी अंतर नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यह जो है अगर हम ये कहते हैं, एक और उदाहरण आप दूसरे उसका समुच्चय बोधक का लीजिए। समुच्चय बोधक में और एवं और तथा किंतु परंतु आदि जोड़ते हैं। और ये जो है आपका इसमें है कि पेड़, घर के सामने पीपल का पेड़ है, घर के सामने पीपल का पेड़ है। ये जो है या किसान की झोपड़ी के सामने पीपल का पेड़ है। तो इसमें भी के सामने शब्द में कोई परिवर्तन नहीं आया। इसी तरह से आप ये देखिए, राम और श्याम पढ़ रहे हैं, सुन सीता और गीता पढ़ रही हैं, तो और जो है वो समुच्चय बोधक है और के सामने संबंध बोधक है। और आपने क्रिया विशेषण में भी देखा कोई अंतर नहीं हुआ, कोई परिवार रूप नहीं बदला। और अंत में है विस्मयादि बोधक। विस्मयादि बोधक में वाह सुमन कितना सुंदर फूल लाई है, वाह कितना रमेश कितना सुंदर फूल लाया है। तो इसमें देखिए लिंग का परिवर्तन हुआ, एक में स्त्रीलिंग है, एक में पुल्लिंग है, कोई परिवर्तन इनके रूप में वाह शब्द के रूप में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। तो इस तरह से हमने जाना कि लिंग, वचन और कारक के प्रयोग से जहाँ परिवर्तन न हो वे अविकारी शब्द, और जहाँ परिवर्तन हो जाए वे क्या हैं, विकारी शब्द। ठीक है, अब हम आगे का अंश पढ़ेंगे। अगला भेद है इसका अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर शब्द के चार भेद हैं, एकार्थी, अनेकार्थी, पर्यायवाची और विलोम, और एक अन्य शब्द भी है। ठीक है, तो एकार्थी जिसका एक ही अर्थ हो, उसके कोई अन्य अर्थ न किए जा सके। अनेकार्थी जिसके दो या दो से अधिक अर्थ हों। और आपका ये हो गया। दूसरी चीज़ है, यदि आप देखें पर्यायवाची, पर्यायवाची में एक शब्द के समान अर्थ वाले दूसरे शब्द भी होते हैं, वे हैं पर्यायवाची। और उसके बाद विलोम, विलोम में है किसी शब्द का उल्टा, विपरीतार्थक। ठीक है, ये आपके चार भेद मुख्य हैं। और पांचवा है अन्य भेद। अन्य भेद में समश्रुति भिन्नार्थक, जो कि सुनने में एक जैसा लगे परंतु उसके अर्थ में परिवर्तन आ रहे। ठीक है, सुनने में एक जैसा लगे परंतु उसके अर्थ में जब परिवर्तन होता है, परिवर्तन रहता है, माने परिवर्तन आ जाता है, उसके जो है उसे हम बोलते हैं समश्रुति भिन्नार्थक। जैसे वात और बात, वात में हवा, वात मने वायु और या हवा और बात मने हो जाएगा वार्ता। ठीक है, तो इस तरह से शब्द की पुनरावृत्ति पूर्ण हुई। अब शेष अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।